भारतीय जनता पार्टी ने जिस राज्य के नाम पर वोट बैंक बनाने की कोशिश की थी, आज उसी राज्य की हालत ऐसी खस्ता हो गई है कि सभी लोग सवाल कर रहे हैं। दरअसल अयोध्या के राम मंदिर की छत से बारिश का पानी टपकने लगा है। पहली ही बारिश में उत्तर प्रदेश के अलग-अलग राज्यों में जिस तरीके से हालात बने हुए हैं, उससे देखकर ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि हर ज़िले को कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी ने अपने भ्रष्टाचार से बिल्कुल नाप दिया है। और इस तरह से अयोध्या की रामनगरी में भी भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन सरकार का भ्रष्टाचार चरम पर पहुंच चुका है। इसी के साथ में यहाँ के मुख्य पुजारी सत्येंद्र दास का कहना है कि जहाँ रामलला विराजमान है, वहाँ पहली बरसात में ही पानी चूने लगा। उन्होंने कहा कि अंदर भी पानी भर गया था। मुख्य पुजारी का ये भी कहना है कि जो निर्माण हुआ है उसमें देखना चाहिए कि कहाँ कमी रह गई, जिसकी वजह से पानी टपक रहा है। आपको बता दें कि जिस तरीके से अयोध्या से भारतीय जनता पार्टी हारी है, उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी का विकास अयोध्या में दिखाई देने लगा है। पहली बारिश में किस तरह के हालात अयोध्या के हो गए, वो तमाम तस्वीरों के जरिए से आप समझ सकते हैं और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि विपक्ष को बार-बार भ्रष्टाचार के नाम पर कटघरे में खड़े करने वाली भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन की सरकार किस तरीके से अयोध्या में विकास के नाम पर नाले बहा रही है। तमाम तस्वीरों के जरिए से आप समझ सकते हैं कि किस तरह के हालात अयोध्या के बने हुए हैं। इसी के साथ में विपक्ष के साथ साथ तमाम नेता जो है सवाल कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी का भ्रष्टाचार इस तरह से निकलकर सामने आ रहा है। फिलहाल आप इन तस्वीरों पर क्या कहेंगे, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।